आरेसेस बीजेपी के सरकार में अम्बेटरवादी है, विचार स्वातंतरवादी है, लेखन स्वातंतरवादी है और व्यत्ती स्वातंतर मानने वाले जो है उनके सामने एक चुनोती खड़ी की है आरेसेस बीजेपी ने एलाम किया है कि अगर वो दोबारा सब्ता में आते हैं 2019 को, उसके बाद में आसानी से वो 2022 को राजस्वा में भी मिजॉर्टी मिल सकती है, बहुमत मिल सकता है दोनों ही सबागरा में बहुमत मिलने के बाद, वो जो नया भारत निर्मान करने की घोशना कर रहे है, उसको वो पूरा कर सकते हैं उनका नया भारत का मतलब है नया सविदान नगाश अविदान आया तो उसमें ना आरक्षन देगा, ना व्यक्ति स्वातनता होगा, ना लिखने का लिकार होगा, और ना आज की जो डिमोक्रासी है, वो डिमोक्रासी देगा मैं इसलिए सभी वर्गों से ऐलाम करता हूँ, कि यह जो एक खत्रा मंडरा रहा है, उसको चुनोती देने के लिए, उसके साथ लड़ने के लिए, एक वेचारी संजर से सुर्वात करने के लिए, पंदरा अक्तोबर को आमदावाज शहर में नवाजगरं जो मैदान है, उस मैदान की घोषणा की जाएगी, इस एलाम की घोषणा की जाएगी, और वहीं से एक नया भारत के विरोद, एक आंदुलन शुरुआत करने की घोषणा भी होगी, मैं तमाँ अंबिर्डरबाजियों एलाम करता हूं, विचास वतनादवाजी है, लेखन स्वतनादवाजी है, विएत्ति स्वतनादवाजी है, उनसे भी एलाम करता हूं, कि आप इस लगाई में सयोग देंगे, और आपका सयोग जो है, 16-15 अक्तुबर को अम्रबाद शहर में जो रैली होने जाली है उस रैली में आप सरीफ होंगे एक ताकत बताएंगे और बीजेपी और आरेसेट का मकसद जो है वो पूरा नकमने की कसम हम महाँ पर खाएंगे और एक नया अंदोलन महाँ से शुबात करेंगे मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस जंद में सामिल होंगे स्वयोग देंगे और इसको खामिया बनाने के लिए पूरी ताकत भी देंगे इनी शब्दों के साथ मैं आपके से रजा लेता हूं जैवीर जैवार